Welcome to my YouTube channel group study. मैं आज आपको 16 अगस्त की current affair प्रोवाइड कराऊंगा। आइए क्वेश्चन नंबर वन पढ़ते हैं। हाल ही में विक्रम दुराईस्वामी को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में विक्रम दुराईस्वामी को बांग्लादेश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बांग्लादेश। आइए इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ते हैं। बांग्लादेश की राजधानी यानी कैपिटल ढाका है। बांग्लादेश की मुद्रा यानी करेंसी टका है। बांग्लादेश की राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट अब्दुल हामिद है। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना है। भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रति अभ्यास मेघालय में संपन्न हुआ है। बांग्लादेश में मुफ्त इंटरनेट सेवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है। वहाँ के प्रधानमंत्री का कहना है कि यदि मुफ्त इंटरनेट सेवा लोगों को प्रदान की जाएगी तो इससे आतंकी घटनाएं और अपराध होना जायज़ हैं, जिस कारण से उन्होंने मुफ्त इंटरनेट सेवाओं पर प्रतिबंध लगाया है। आइए next question, question number second पढ़ते हैं। हाल ही में कोविड टेस्ट कराने में कौन सा राज्य नंबर वन पर रहा है? यानी हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य कोविड टेस्ट कराने में शीर्ष पर रहा है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी उत्तर प्रदेश। आइए इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी यानी कैपिटल लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री यानी चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं।
उत्तर प्रदेश की राज्यपाल यानी गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। उत्तर प्रदेश में आरोग्य सेतु ऐप को मोबाइल में रखना अनिवार्य है। उत्तर प्रदेश में जियो टेक कम्युनिटी किचन की स्थापना हुई और यह स्थापना उसने गूगल के साथ मिलकर की है। उत्तर प्रदेश में वर्चुअल अदालतों के ज़रिए सुनवाई शुरू हुई, यानी अब उत्तर प्रदेश में जो सुनवाई होंगी वह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की जा सकेंगी और ऐसा करने वाला उत्तर प्रदेश भारत में पहला राज्य बन गया है। उत्तर प्रदेश में बाल श्रमिक विद्या योजना भी शुरू हुई है। आइए next question, question number three पढ़ते हैं। हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन की घोषणा किसने की है? तो हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन की घोषणा माननीय प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी ने की है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी नरेंद्र मोदी। अब क्यों की है? क्योंकि नदियों समुद्रों में जो डॉल्फिन हैं उनकी प्रजाति को बचाए रखने के लिए और लोगों को मछलियों के प्रति अपनी मनोरंजनता को बनाए रखने के लिए उन्होंने इसकी घोषणा की है। आइए next question, question number four पढ़ते हैं। हाल ही में सृजन पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो हाल ही में सृजन पोर्टल हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लॉन्च किया है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी राजनाथ सिंह। आइए next question, question number five पढ़ते हैं। हाल ही में ATL AI step up module किसने लॉन्च किया है? तो हाल ही में ATL AI step up module नीति आयोग ने लॉन्च किया है? यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी नीति आयोग। ये जो A T L A I step up module है, इसका फुल फॉर्म आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी है। आइए इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ते हैं। इस पोर्टल के अंतर्गत विद्यार्थियों को हर कक्षा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को एक विषय की तरह पढ़ाया जाएगा, जिससे कि वे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के माध्यम से नए नए चीज़ों का विकास करें और उनकी बुद्धि भी जल्द से जल्द विकसित हो सके। बात है नीति आयोग की। नीति आयोग के बारे में पढ़ते हैं। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को हुई थी। नीति आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। नीति आयोग के वर्तमान में चेयरमैन प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं। आइए next question, question number six पढ़ते हैं। हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण केंद्रों के संचालन में कौन राज्य शीर्ष पर रहा है? तो हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण केंद्रों के संचालन में जो पंजाब राज्य है वह शीर्ष पर रहा है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पंजाब। आइए इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ते हैं। पंजाब की राजधानी यानी कैपिटल चंडीगढ़ है। पंजाब के मुख्यमंत्री यानी chief minister captain Amarinder Singh हैं। पंजाब के वर्तमान में राज्यपाल यानी गवर्नर बी पी सिंह बदनौर हैं। आइए next question, question number seven पढ़ते हैं। हाल ही में किस शहर में कोरोना वायरस की सबसे सस्ती दवा फैबिलो लॉन्च की है?
तो हाल ही में हैदराबाद शहर में कोरोना वायरस की सबसे सस्ती दवा फैबिलो लॉन्च की है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी हैदराबाद। अब यह दवा हैदराबाद में लॉन्च हुई है तो इसकी जो प्राइस है वह मात्र थर्टी थ्री यानी तैंतीस रुपये है। आइए next question, question number eight पढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना दोनों ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उपयुक्त दोनों। आइए next question, question number nine पढ़ते हैं। हाल ही में अंतरिक्ष सहयोग पर भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो हाल ही में अंतरिक्ष सहयोग पर भारत ने नाइजीरिया देश के साथ समझौता किया है, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी नाइजीरिया। आइए question number ten and last पढ़ते हैं। हाल ही में किसने इलेक्ट्रॉनिक मास्क बनाए हैं? तो हाल ही में जादवपुर विश्वविद्यालय ने इलेक्ट्रॉनिक मास्क बनाए हैं, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जादवपुर विश्वविद्यालय। इसी के साथ आपकी यह वीडियो यहीं फिनिश होती है। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगती है तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही यूट्यूब पर Groupstudy चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।